सरीर के दर्द को सिर से लेकर पैर तक के किसी भी तरह का आपके सरीर में दर्द है दर्द को ऐसे छुमंतर कर देगा जैसे सरीर में कभी कहीं दर्द हुआ ही नहीं था ये बेहद असरदार घरेलू उपाय आज आपके सामने सेर कर रही हूँ आपकी एक एक नस का दर्द बिल्कुल ऐसे गायब हो जाएगा जैसे हमारे सरीर में कभी दर्द था ही नहीं ये बहुत ही गुणकारी आज आपके सामने इस दूद की रेसिपी सेयर करूँगी अगर आप इसे एक हफता पी लेंगे सरीर में कहीं भी जोडों में दर्द हो या फिर आपको साइटिका जैसा भैंकर दर्द हो दर्द बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगा तो फ्रेंट्स इसे हमें कैसे बनाना है कैसे हमें लेना है ये सारी जानकारी मैंने आपको आगे इस वीडियो में दी है तो वीडियो को बिना स्किप की लाश तक जरूर देखिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा आपकी कमर में गुटनों में कहीं भी दर्द हो जाता है जोडों में हमें भेंकर दर्द हो जाता है जिसकी वज़े से हम बहुती परेशान हो जाती है सर्दियों में ये दर्द बहुती जादे होता है और बारिस के मुसम में भी बहुती जादे ये दर्द हो जाता है तो आपको ये करना क्या है आपको लेना है एक गिलास दूद दूद आप किसी भी तरह का ले सकते हैं आपके पास पैकेट वाला दूद हो या फिर आपके पास थेली वाला दूद हो किसी भी तरह का दूद हो दर्द को ऐसे बिलकुल खत्म करेगा बहुत ही अच्छा गुनका तो आपको एक भगोने के अंदर इस दूद को डाल लेना है गैस को ओन करके गैस पर इसको पकने के लिए रख देना है तो देखिएगा फ्रेंट्स आज आपके सामने ही एक ऐसा घरेलो उपाई सेयर करने जा रही हूं बहुत ही पुराने जमाने का है जो हमारी दादी हमें द बहुत ही जाध़ा गुनकारी ह book को देखता है और बहुत ही जाद का बाखी की चीजसे डाला की पढ़ा हो वीडियो एक चुटकी आपको इसके अंधर हल्दी पाउडर टालना है तो फ्रैंट यह हल्दी बहुत ही ज़ाद है हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही ज़ाद से फाइदे मंद होती है हमारे सरीर के दर्ध को दूर करती है शरीर में कहीं भी दर्ध हो किसी भी तरह का हो चोट का दर्द हो बाय का दर्द हो या फिर आपके सरीर में मास्पेशियों का दर्द हो बिल्कुल जड़ से खत्म कर देती है आपके डाइबिटीज को कंट्रोल में रखे और आपको बहुत ही सारे इसके फाइदे मिलने वाले हैं इस दूद को अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा क्योंकि मैं ऐसे घ्रेल हुँ उसके की वीडियो रोज ले करके आती हूँ या द्रब उपर आपको दोने के रहिए सरी हैं अगरो को बहार कर देगी शोजिए बाहार करना में हुगी इसको अगर बहार स्कूपे करना है प्रेंट करने के लिए प्रेंट को इसे विठा करने के लिए प्रेंट को दोगा राइन चार बार जाये तब तक हमें पुड़ को डालकर अच्छे से इसे मिला देना तर्फ इस अच्छ हमारे का इस्ति में और वु उच्छा करiances लेंगे तो आपुशन हो किया तरी मात प्रसार हुझे द्रेंद कर देना है और एक बात का आपको और ध्यान रखना है आपको गैस बंद करके बच्चों से लेकर बड़े बुजीगों तक किसी को भी देश को डाल करके आपको गैस नहीं चलानी है नहीं तो आप पही दूद घट जाएगा और ये बिल्कुल बेकार हो जाएगा और इसे प्रेंट आपक आपके सरीर में जो दर्द रहता है जो अकड़न रहती है बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी एक हपते में आप इसे लेकर के देख एक हपते में आपके सरीर का दर्द ढूनडा भी नहीं मिलेगा बहुत ही अच्छा ये दूद बनके तयार होता है फ्रेंट्स इसे मैंन करके जरूर बताना वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना क्योंकि मैं ऐसे घरे लूपाय आपके लिए रोज लेकर के आती हूं तो फ्रेंट्स वीडियो को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अब मिलेंगे अगल तक के लिए बाइ बाइ